ओम शांति। आज आपके तिरपनवे दिन का वरदान फिफ्टी थर्ड डे आपका। और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें सही कर्म करने का तरीका सिखाते हैं। वो हमें बताते हैं कि जो हम सोचते हैं, बोलते हैं और जो हम करते हैं, उसमें अगर हमने एक स्वयं अनुभव किया हुआ हो, अगर हम अनुभवी हों, तो आप सोचिए, आप जो बोलेंगे वो लोगों को महसूस होगा। लेकिन अगर हम कुछ बोलते हैं और हम स्वयं नहीं करते हैं तो उसकी महसूसता, उसके अंदर इतनी शक्ति नहीं होती, जिसको कहते हैं तलवार में धार नहीं है। तो तलवार में धार होना मतलब स्वयं भी वो बोलना और करना और अनुभव के अनुसार बताना औरों को। जब ये अनुभव हो जाते हैं तब हम किसी को जब कहें तो उसका असर बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो परमात्मा उसी तरीके से आध्यात्म में भी हमें सिखाते हैं। आइए सीखें आज क्या बाबा कहते हैं। बाबा कहते हैं, हर कर्म रूपी बीज को, हर कर्म रूपी बीज को फलदायक बनाने वाले योग्य शिक्षक भव। तो हर कर्म रूपी बीज फलदायक कब होगा, उसके बारे में देखें। बाबा कहते हैं योग्य शिक्षक उसे कहा जाता है। शिक्षक तो सारे दुनिया में हैं, दुनिया भी पढ़ाई के शिक्षक हैं, लेकिन यहाँ बात कर रहे हैं हम आध्यात्मिक पढ़ाई की, कि पहले स्वयं को तो आए, स्वयं तो हम उस रास्ते पर चलें, स्वयं शांत स्वरूप बने, स्वयं प्रेम स्वरूप बने, तब जाकर के हम किसी को उसकी शिक्षा दे पाएं, क्योंकि हमने स्वयं अनुभव किया है। तो योग्य शिक्षक उसे कहा जाता है जो स्वयं शिक्षा स्वरूप हो, क्योंकि शिक्षा देने का सबसे सहज साधन है स्वरूप द्वारा शिक्षा देना। अपने स्वरूप द्वारा शिक्षा देना, सिर्फ मुख द्वारा नहीं। वे अपने हर कदम द्वारा शिक्षा देते हैं। हर कदम में जैसे बोलते हैं पद्मों की कमाई होती है, तो हर कदम में अगर आपको परमात्मा की अनुभूति हो किसी से, आपको किसी को देख करके लगे कि हाँ ये व्यक्ति तो बिल्कुल जो परमात्मा कहते हैं ब्रह्मा कुमारी में उसके अनुसार चलता है, तो उसकी ये बातों में दम है, शक्ति है, ताकत है, तब जाकर के आप उस पर अमल करेंगे। उनके हर बोल वाक्य नहीं लेकिन महावाक्य कहे जाते हैं। तो जैसे हमारी जो वरिष्ठ दादियां हैं ब्रह्मा कुमारी की, वो जो बोलती थी वो ऑलरेडी अनुभव कर चुकी थी और अनुभव के आधार पर बोलती थी, केवल ज्ञान के आधार पर नहीं। और जब तक उनको अनुभूति नहीं होती थी उठने गिरने की फिर उठने की, तब तक वो कुछ बोलती ही नहीं थी। तो जैसे पंडित होते हैं कुछ, वो सिर्फ बोलते हैं लेकिन स्वयं करते नहीं हैं। लेकिन यहाँ पर परमात्मा कहते हैं आपको पंडित नहीं बनना है, आपको स्वयं करना है अनुभव, उसके बाद में औरों के साथ में वो अनुभव शेयर करके उनके जीवन में परिवर्तन लाना है।
उनका हर कर्म रूपी बीज फलदायक होता है, निष्फल नहीं होता। ऐसे योग्य शिक्षक का संकल्प आत्माओं को नई सृष्टि का अधिकारी बना देता है। तो नई सृष्टि का अधिकारी मतलब पहले तो स्वयं के अंदर नई सृष्टि में जाने के संस्कार हो, स्वभाव हो, कैरेक्टर हो, उसके लिए तो पहले स्वयं को परमात्मा से जोड़ करके मेडिटेशन के द्वारा और आध्यात्मिक ज्ञान लेकर के परिवर्तन करना बहुत ज़रूरी है। तो ये परिवर्तन एक दिन का तो है नहीं, इसमें समय लगता है, लेकिन हर दिन जब कोशिश रहती है तो उसमें परिवर्तन आता ही है। परमात्मा का प्रेम मिलना, सुख शांति मिलना, उसी से हमें अंदर शक्ति आती है कि हाँ परमात्मा ने इतना सुख दिया, इतनी शांति दी, अब मैं उनके अनुसार, उनके बताए हुए मार्ग पर चलूं और मुझे देख करके फिर औरों को भी प्रेरणा मिले, शिक्षा मिले कि मैंने जो किया परमात्मा के अनुसार किया। अब आप भी बाबा के अनुसार या परमात्मा के अनुसार चलें तो आपको भी वही अनुभूतियां होंगी। तो ऐसे योग्य शिक्षक का संकल्प आत्माओं को नई सृष्टि का अधिकारी बना देता है। उनके संकल्प इतने शक्तिशाली होते हैं कि उनको सिर्फ सोचना पड़ता है आपके बारे में अच्छा शुभ भावना, शुभकामना से, और आपके अंदर परिवर्तन आने शुरू हो जाते हैं। उनको सिर्फ मुख से ज्ञान देने की जरूरत नहीं पड़ती। तो योगी जो होते हैं वो सारे संसार की आत्माओं के को आगे बढ़ाने के लिए मेडिटेशन में संकल्प कहें या प्रे कहें या शुभ भावना या शुभकामनाएं दें, शक्ति बांटें किरणों के द्वारा, वो करते हैं। यही हम सब कुछ सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें। तो आज इस महत्वपूर्ण वरदान के साथ में अपने आप को देखें। ओम शांति।